तो दोस्तों अगर आप सही समय पर करोगे वार तभी तो बढ़ेगा आपका व्यापार, और सही समय आ चुका है लस्सी के बिजनेस को शुरू करने का, क्योंकि गर्मियां बहुत तेजी के साथ आ चुकी हैं और इंडिया में बहुत गर्मी पड़ती है। और इंडिया में एक और खासियत है, लस्सी एक ऐसा बेवरेज है, ऐसा ड्रिंक है जो मैक्सिमम लोगों को पसंद होता है। और लस्सी के दही के कितने फायदे होते हैं ये सब आपको बताने की जरूरत नहीं है, आप बहुत समझदार हैं, आप सबको पता है। सो लस्सी का बिजनेस करके आप अच्छा पैसा कमा सकते हैं। और मैं यहां पर आपको यह नहीं कहूंगा कि आप सिर्फ और सिर्फ लस्सी रखिए। आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अलग अलग तरीके की लस्सी कैसे रख सकते हैं, फ्लेवर लस्सी कैसे रख सकते हैं, छाछ कैसे रख सकते हैं, छाछ में कौन कौन से फ्लेवर रख सकते हैं, बेसिकली कुछ अलग कुछ यूनिक करके आप कैसे इस बिजनेस को अच्छा पैसा इस बिजनेस से जनरेट कर सकते हैं, ये इस वीडियो में बताने वाला हूं। एंड सबसे आसान तरीका क्या होता है लस्सी को बनाने का, वो भी इस वीडियो में आपको पता लगने वाला है। कितना पैसा लगाकर आप कितना कमाने वाले हैं, क्या क्या चीज़ों की रिक्वायरमेंट आपको पड़ेगी, ये सब कुछ इस वीडियो में मैं कवर करने वाला हूं। तो बहुत टाइम तक सोचकर आ, गर्मी के सीजन को निकालने से बेहतर है कि आप प्रिपेयर करें, घर पर कुछ दिन की तैयारी करें, बना बना कर देखें और आप लस्सी के बिजनेस को शुरू कर सकते हैं। मैं आपको बिल्कुल भी ये नहीं कहूंगा कि लस्सी के बिजनेस के लिए आपको किसी की franchise लेकर दस बारह लाख रुपए देने चाहिए, बिल्कुल भी नहीं। दस बारह लाख तो बहुत बड़ी बात है। इस बिजनेस को आप पचास हजार के अंदर अंदर शुरू कर सकते हैं अच्छे तरीके से, और अगर आपके पास और भी कम बजट है आप उसमें भी स्टार्ट कर सकते हैं। और इस बिजनेस की सबसे अच्छी बात यह है कि आप इसको गांव में, शहर में कहीं भी कर सकते हैं, क्योंकि लस्सी सबको पसंद है। तो चलते हैं फटाफट से आज की वीडियो की तरफ और सारी बातों को डिटेल में कवर करते हैं। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़े सबसे पहले मैं आपको एक चीज बताता हूं। आपने मैक्सिमम जगह पर लस्सी पी होगी, आपको क्या लस्सी मिलती है, मीठी लस्सी या नमकीन लस्सी। तो आपको यहां पर करना क्या है, आपको फ्लेवर लस्सी भी रखनी है, आपको मीठी लस्सी भी रखनी है और सॉल्टेड। तो जो नमकीन लस्सी है बेसिकली आपकी, जिसको छाछ बोलते हैं कुछ लोग, तो वो आपके पास काले मिर्च की, जीरे की और पुदीने की होनी चाहिए। ये तीन फ्लेवर इसमें हो गए आपके। मैं आपको फटाफट से बताता चल रहा हूँ सारी चीजें, बाकी आपको धीरे धीरे जब आप वीडियो के अंत तक पहुंचेंगे आपको कंप्लीट आइडिया मिल जाएगा, आपका विजन बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि आपको क्या करना है अगर आप एक लस्सी का बिजनेस ही कर रहे हैं तो। देखिए मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ। अभी पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था प्रफुल्ल बिल्लोरे ने जो अभी मतलब franchise स्कैम चल रहा है उनका, कि वो franchise दे रहे हैं लोगों को और उनके आउटलेट नहीं चल रहे हैं और लोग पैंतीस पैंतीस चालीस चालीस लाख रुपए लगा चुके हैं franchise लेने में और बर्बाद हो चुके हैं। मैं किसी भी franchise के अगेंस्ट नहीं हूँ, बट मैं आपको मैं as a YouTuber, as a आपका बड़ा भाई या छोटा भाई, मैं आपको बस एक चीज़ समझाना चाहता हूँ कि किसी भी franchise को लेने से पहले, किसी भी franchise के बारे में सोचने से पहले, उसको कंसिडर करने से पहले एक चीज बस क्लियर समझ लो कि क्या उस franchise जो आप जिसकी franchise आप लेने जा रहे हो, क्या उसका सेम या उसका कॉपी या उसके जैसा कुछ आ सकता है मार्केट में, या ऑलरेडी लोग कर रहे हैं, तो मत लो। एक और छोटा सा एग्जांपल मैं यहां पर आपको देना चाहता हूं। आपने शार्क टैंक अगर नहीं देखा तो आप शार्क टैंक देखा करो अगर आप एक बिजनेस करना चाहते हो। देखो शार्क टैंक में जितने भी शार्क्स हैं उन सबका एक ही क्लियर विजन होता है, वो उसी पे पैसा लगाते हैं जो नया बिजनेस होता है, जो ऑलरेडी बहुत कम लोग कर रहे होते हैं और जिसका रेवेन्यू बहुत अच्छा होता है। देखो, जो पैसा कंपनी ऑलरेडी कमा रही है ना, उस पर पैसा लगा के क्लियरली दिख रहा होता है कि ये पैसा हमारा डबल होगा या बढ़ेगा। लेकिन जो प्री रेवेन्यू मॉडल्स होते हैं ना, आपने देखा होगा प्री रेवेन्यू पे कोई भी शार्क इन्वेस्ट नहीं करता, बहुत कम शार्क होते हैं जो उस पर इन्वेस्ट करते हैं। तो आपको बिजनेस जो यूनिक है, जो अलग है, जिसका मार्केट थोड़ा कम है लेकिन वो आप, उसमें आपको लगता है कि भैया पोटेंशियल है, वो स्केल हो सकता है बिजनेस, तो वहां पर आप जाओ। एंड अगर आपको पैंतीस चालीस लाख रुपए लगाने, थोड़ा सा बजट और इंक्रीज करो और पेट्रोल पंप की franchise लो, ई चार्जिंग स्टेशन की franchise लो। इसके अलावा भी बहुत सारी ऐसी franchise हैं जो फ्यूचरिस्टिक फ्रेंचाइजीज हैं, है ना। ईवी पे, ईवी के शेयर्स पे इन्वेस्ट करो, बहुत सारी चीज़ें हैं, इस पे ज़्यादा डीप नहीं जाएंगे। बट मैं ये चीज़ यहाँ पर इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि लस्सी का बिजनेस करने के लिए भी कुछ franchise आती हैं, लस्सी घर, लस्सी हाउस, और भी बहुत सारी हैं। तो मैं आपको ये भी नहीं कहूँगा कि आप franchise मत लो, बट मैं आपको ये कहूँगा कि आप पहले समझो कि क्या एक लस्सी को बनाने के लिए आपको franchise की ज़रूरत है या आप उसको बिना franchise लिए कर सकते हो। मैंने अपनी पुरानी वीडियो में तमाम आपको वीडियोस में यही समझाया कि यार एक छोटे से चाय को बनाने के लिए क्या आपको franchise की जरूरत है, खुद से अपने दिल से पूछो। और अगर आपको लगता है कि नहीं यार ये चाय को बनाने के लिए मेरे को franchise चाहिए और मेरे को गल्ले पे बैठना है और मेरे को पैसे गिनने हैं, तो ये नहीं होता यार, ये बिल्कुल भी नहीं है। तो आप अपने पहले विजन को क्लियर करो कि आपको करना क्या है। और अगर आप किसी Food business में जाने वाले हैं तो थोड़ा सा आपको Food business की नॉलेज होनी चाहिए। मैं कहता हूँ थोड़ा नहीं, आपको ठीक ठाक नॉलेज होनी चाहिए, तभी Food business चलता है। आप सबको पता है Food business इंडिया में बहुत तेजी से ग्रो करता है, लेकिन आपको आना चाहिए। जितनी तेजी से Food business लोग खोलते हैं उतनी तेजी से Food business बंद भी होते हैं। सो ऐसा नहीं है कि आप नहीं कर सकते, आप चला नहीं सकते, बट चलाने से पहले, अपने लाखों रुपए लगाने से पहले अपना थोड़ा सा टाइम इन्वेस्ट करो। अगर आपने अपने बिजनेस में पैसा इन्वेस्ट करने से पहले टाइम इन्वेस्ट कराना, तो इन्वेस्ट जब आप पैसा करोगे तो वो बर्बाद नहीं जाएगा। मैं सच्चाई बता रहा हूं, अपना भाई समझ के ये चीज मेरी बस समझ लेना। अगर आप ये करते हो तो आप अपने बिजनेस को चला ले जाओगे। तो लस्सी का आ, मैं आपको नहीं कहूंगा franchise लेनी चाहिए, बट मैंने एक वीडियो बनाया था जहां पर मैंने ये बताया था कि आप लस्सी को बनाने का सबसे आसान तरीका क्या है, जो कि थे फ्लेवर्स, यानी कि पाउडर्स थे। और उस वीडियो में आपका बहुत ज़्यादा प्यार मिला मुझे, तीन लाख से ऊपर के व्यूज़ शायद हैं उस वीडियो पे। एंड उस वीडियो में मैंने कुछ फ्लेवर पैकेट दिखाए थे और उन पैकेट्स में जो फ्लेवर था उस फ्लेवर को अगर आप दही में मिलाकर ब्लेंड करते हैं तो आपकी लस्सी बन जाएगी, और अगर आप दूध में मिलाकर ब्लेंड करते हैं तो आपका मिल्क शेक बन जाएगा। बट मैं यहाँ पर एक चीज़ आपको क्लियर कर देना चाहता हूँ। मैं मैंने वो वीडियो बनाया था, बट मैंने आपको कभी भी नहीं कहा कि आप ऑर्डर कर दो, बल्क में ऑर्डर कर दो, नहीं। मैं आपको franchise से बचाना चाह रहा था कि अगर आपको नहीं लेनी franchise, और बहुत सारे क्वेश्चंस थे कि भैया लस्सी का बिजनेस करना है, हमें बनाना नहीं आती, सबसे आसान तरीका क्या है। तो पहली बात मैं आपको क्लियर करूं कि यार लस्सी बनाना बहुत बड़ा कोई रॉकेट साइंस नहीं है। दो दिन अगर आप यूट्यूब पे वीडियो देखोगे कितने सारे कुकिंग चैनल्स हैं। इनफैक्ट मैंने आपको बनाकर भी दिखाई है उस वीडियो में, फ्लेवर से दिखाई है। अगर आप नॉर्मल वे में भी बनाना चाहो तो आप बना सकते हो।
तो अगर आपको नहीं समझ में आ रहा तो आप मेरी वाली वीडियो देखो जहां पर फ्लेवर्स हैं, आप सैंपल लो, ट्राई करो, अगर आपको पसंद आते हैं तो जा सकते हो। लेकिन आपको प्राइस भी कैलकुलेट करना है, मार्जिन भी समझना पड़ेगा फ्लेवर लेने से पहले। तो आप कहीं गांव में चाहे मतलब लस्सी का बिजनेस शुरू कर रहे हो और आपने फ्लेवर ऑर्डर कर दिया और फिर आपको बचत नहीं हो रही, तो कोई फायदा नहीं है ऐसे फ्लेवर ऑर्डर करने का। देखो दूसरा ऑप्शन होता है, अगर आप फ्लेवर लस्सी रखना चाहते हो सो आप, मैं कहूंगा आपको हौच पौच नहीं करना, दस बीस फ्लेवर नहीं रखने लस्सी के, आपको चार या पांच फ्लेवर के साथ जाना है। तो अगर आपको फ्लेवर लस्सी बनानी है तो फ्रूट क्रश आते हैं मार्केट में, आपको मैप्रो का मिल जाएगा, मनामा का मिल जाएगा, माला का मिल जाएगा एंड और भी बहुत सारी कंपनी आती है। बट इन तीनों में से अगर मैं बात करूं सही कौन सा है तो मैप्रो का है। और ये पेड प्रमोशन नहीं है, ना ही मेरे को मैप्रो ने कोई पैसे दिए हैं। मैप्रो के जो फ्रूट फ्रूट क्रशेज हैं वो मैं खुद यूज़ करता था अपने कैफे में, अपने फूड ट्रक में, तो इसलिए मैं आपको ये जेन्युइनली बता पा रहा हूँ। और आ, माला के भी ठीक हैं और मनामा के भी ठीक है, इतने बुरे नहीं है, ज़्यादा वेरिएशन नहीं होता। बट इन तीनों में अगर सबसे अच्छा अगर आप पूछो तो मैप्रो के सही है। तो मैप्रो के थोड़े से कॉस्टली आ सकते हैं, मतलब दस बीस रुपए का फर्क होता है एक लीटर की बॉटल में बॉटल में तो वो आप देख लेना। एंड इसके पाँच पाँच लीटर के कैन भी आते हैं, तो वो थोड़े आपको सस्ते पड़ेंगे। तो आपको क्या करना है, आपने मैंगो रख लिया, बनाना रख लिया, स्ट्रॉबेरी रख लिया, है ना, लीची रख लिया और पाइनएप्पल रख लिया, ये पांच फ्लेवर हो गए आपके लस्सी के। इनके अलावा और कुछ नहीं रखना आपको। और इसके अलावा आपने एक रख लिया नॉर्मल लस्सी, प्लेन लस्सी, और इसके अलावा आपने तीन फ्लेवर रख लिया छाछ में, जो कि काले मिर्च, जीरा और पुदीना। तो आपके पास टोटल नौ फ्लेवर हो जाएंगे लस्सी के। एंड फिर आप
दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ फ्लेवर वाली लस्सी या किसी भी तरीके की लस्सी बनाने का सबसे आसान तरीका। देखिए आपको चाहे रोज़ लस्सी बनानी है, आपको पान लस्सी बनानी है, लीची बनानी है, मैंगो बनानी है, आप इस वीडियो को देखो, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। आपको इस तरीके की बड़ी एल्युमिनियम की परात खरीदनी है और इसी में दही को जमाना है, क्योंकि इसमें जमता दही अच्छा है, क्रीमी जमता है और ऐसे ऊपर मलाई आ जाएगी। और उस मलाई को आप सबसे पहले अलग निकाल लो ताकि आप सर्विंग के टाइम पे उसको ऊपर से दे सको। उसके बाद आपको सारे दही को जिस बर्तन में आपको लस्सी बनानी है उस बर्तन में ऐड करना है और उसके बाद आपको चीनी ऐड करनी है और चीनी ऐड करने के बाद आपको उसको फेंट लेना है। तो थोड़ा सा आप कड़छी से फेंट लो और उसके बाद आप जो इलेक्ट्रिक मदानी आती है या इलेक्ट्रिक लस्सी मेकर आता है, किसी भी मशीन में आप डालकर उसको अच्छे से फेंट सकते हो। फेंटने के बाद आपकी जो लस्सी है वो बहुत क्रीमी लस्सी बिल्कुल तैयार हो जाएगी। लस्सी बनने के बाद आपको कुछ नहीं करना है, ग्लासेस में बर्फ़ को ऐड करना है। बर्फ़ ऐड करने के बाद आपने जो लस्सी तैयार करी है उस लस्सी को बस डालते जाना है और ऊपर से जो मलाई आपने पहले परात से निकाल कर रखी थी उस मलाई को ऊपर डालना है और आप उसको सर्व कर देंगे। अगर कोई फ्लेवर वाली लस्सी बनानी है तो आपको ग्लास में ही फ्लेवर डाल देना है। आपने बर्फ़ डाली, फ्लेवर डाला, मैंगो का मैंगो क्रश डाला, ऊपर से लस्सी डाली और इस ग्लास में ही चम्मच से इसको फेंट देना, आपकी Mango lassi बन जाएगी। इसी तरीके से आपको पान बनानी है, रोज़ बनानी है, आपको बस क्रश डालना है या सिरप डालना है ग्लास में, उसके ऊपर से उसको अपनी रेगुलर लस्सी को डालना है और उसको फेंटना है, ड्राई फ्रूट डालना है और सर्व कर देना है। तो ये सबसे आसान तरीका है, आपको बार बार अलग अलग तरीके की लस्सी नहीं बनानी पड़ेगी, आपको सिर्फ एक ही तरीके की लस्सी बनानी है। तो ये सबसे आसान तरीका हो जाएगा आपको और आपकी लस्सी वेस्ट नहीं होगी। बट एक ही चीज़ आपको कहूँगा, लस्सी आप ऐसी बनाओ कि इतनी गाढ़ी हो कि वो चम्मच से खाने लायक लस्सी हो। आप उसमें ज़्यादा पानी मत मिलाओ, जितना आप लस्सी की क्वालिटी को गिराओगे उतना ही आपका काम गिरेगा। तो अगर आप अव्वल दर्जे की क्रीमी और हैवी लस्सी पिलाते हो तो आप अच्छा प्राइस चार्ज कर सकते हो और कस्टमर खुशी खुशी देगा।
एंड फिर आप देखो काम कैसा चल रहा है। एंड मैं ये नहीं कहूँगा कि सिर्फ और सिर्फ आपको लस्सी रखनी है, गर्मी में और क्या चल सकता है वो भी आप रख सकते हो। अनार का जूस, मौसमी का जूस, जूस दो तरीके रख लो। देखो कुछ लोग क्या होते हैं जो जूस पीने के लिए निकलते हैं मार्केट में, या उनको जूस पसंद होता है, तो उनके लिए मतलब देखो कोई भी कस्टमर अगर आपकी दुकान में आए वो खाली नहीं जाना चाहिए। उसको जूस चाहिए आपकी दुकान में जूस भी मिल जाए, उसको लस्सी चाहिए उसको लस्सी भी मिल जाए, उसको अगर मिल्क शेक चाहिए तो उसको मिल्क शेक भी मिल जाए। तो ये कुछ चीज़ें अगर आप लस्सी में जा ही रहे हो, लस्सी का बिजनेस शुरू ही कर रहे हो, तो ये कुछ बाय प्रोडक्ट्स हैं, ये कुछ अदर प्रोडक्ट्स हैं जिनको डेफिनेटली आप अपने बिजनेस में क्लब कर सकते हो और अपनी सेल को बढ़ा सकते हो। इसके अलावा जो मैंने आपको बताया मशीन्स का, ये मशीन्स भी बहुत सिंपल है, मोटर वाली मशीन है, साढ़े पाँच सौ छः सौ रुपये से स्टार्ट हो जाती है लस्सी बनाने वाली जो मोटर आती है, जो मशीन आती है, और ये up to two thousand two thousand five hundred rupees के आसपास जाती है। तो बहुत बड़ा कोई इन्वेस्टमेंट नहीं है, आप कर सकते हो। अब आपको आपको एक क्वेश्चन आता है कि यार लस्सी का बिजनेस मैं नया हूं, शुरू करना चाहता हूं, मैं कहां करूं? एक दो चीज आपको बताऊंगा, आपके माइंड क्लियर हो जाएगा। देखो लस्सी का बिजनेस शुरू करना है अगर आपको, तो इंडिया में लस्सी का बिजनेस आप कहीं भी करोगे चलेगा, बट कुछ एक ऐसी जगह होती है जहां पर बहुत तेजी से आपको सक्सेस मिल जाती है, सेल अच्छी मिल जाती है। सो वो जगहें होती हैं, आपने किसी मॉल के बाहर खोल लिया, बहुत सारे लोग आते हैं जो मॉल में कुछ चीज़ें खरीदते हैं बट फूड मॉल में नहीं खा पाते, ड्रिंक्स मॉल में नहीं पी पाते क्योंकि कॉस्टली होती हैं, तो मॉल के बाहर वहां पर बिजनेस मिलता है लोगों को। तो मॉल के बाहर आप एक छोटा सा स्टॉल लगाकर भी इसको कर सकते हो, या फिर आप एक दुकान ले सकते हो मेन मार्केट में, या फिर किसी हॉस्पिटल के बाहर, या फिर किसी रेलवे स्टेशन के बाहर, या फिर किसी बस स्टैंड के बाहर। ये कुछ चीज़ें हो गई। और मैं मेन मार्केट की बात इसलिए कर रहा हूं क्योंकि मेन मार्केट में कस्टमर है, दिन भर कस्टमर है, हाई फुटफॉल है। तो कोई भी ऐसा फुटफॉल वाला एरिया जहां पर बहुत कस्टमर दिन भर रहते हैं, तो वहां पर आप लस्सी के बिजनेस को खोलो। गर्मी इतनी है, आप खुद जब बाहर जाते होंगे आपने खुद ऑब्जर्व किया होगा कि आपको आधे एक घंटे बाद कुछ ना कुछ ठंडा पीने का मन करता है, एंड मैक्सिमम लोग लस्सी या फिर फ्रेश जूस को प्रीफर करते हैं। तो मैंने जूस के ऊपर भी वीडियो बनाया हुआ है जिसमें मैंने डिटेल में आपको बताया कि जूस का बिजनेस आप बिना franchise के अगर शुरू करना चाहते हैं तो किन किन चीज़ों की रिक्वायरमेंट आपको पड़ेगी, कार्ट में कैसे शुरू कर सकते हैं, शॉप में कैसे शुरू कर सकते हैं, उसको जरूर देख लेना। एक प्रो टिप यहां पर आपको देना चाहता हूं, जब आप रात में दही जमाते हो दूध से खुद, तो जब आपने दूध को बॉईल करा तो बॉईल करने के बाद दूध को ना फेंटा करो, या तो आप ब्लेंडर यूज कर लो या फिर आप खुद ही चम्मच से फेंटा करो। मतलब किसी भी तरीके से दूध में ना झाग बनानी है आपको ऊपर तक काफी, एंड उसके बाद फिर आपको दही का जामन है वो डालना है, उसको हिलाना है, अच्छे से मिक्स करना है और उसके बाद उसको रात भर छोड़ना है। अब मैं एक चीज और बता दूं, इसको आप एल्यूमिनियम के बर्तन में जमाओगे आपको बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा।
इसके अलावा आप अगर मट्टी की जो परात आती है उसमें आपको बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा, लेकिन जो मट्टी का वो होता है ना उसको आपको पानी में भिगो के रखना पड़ेगा, वरना आपका जो दही है ना वो क्वांटिटी में कम हो जाएगा, क्योंकि जो मट्टी का जो आपका परात होती है वो थोड़ा सा दही को सोखती है और उसमें आप दही को जमने के बाद रख भी नहीं सकते एक दिन दो दिन, क्योंकि वो बिल्कुल दही को सोख लेती है। तो आप इस चीज़ का ध्यान रखो, अगर आप एल्यूमिनियम के बर्तन में जमाते हो अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा, बट दूध को बॉईल करने के बाद अच्छे से फेंटना, झाग बना देना दूध में, उसके बाद आपको दही का जो दही है वो डालकर मिक्स करके छोड़ना है। इस चीज़ को क्लियरली समझ लो, आपको अच्छा फ्लफी एंड क्रीमी दही देखने को मिलेगा। अगर आप ये भी नहीं कर सकते तो आप स्टार्टिंग में जो रेडीमेड दही के पैकेट आते हैं दस दस किलो के, पाँच पाँच किलो के जो डब्बे आते हैं वो आप ले सकते हो। वेरका के आते हैं, अमूल के आते हैं, वो दही के डब्बे ले आओ और उनसे बनाओ। लेकिन आपको एक चीज़ क्लियरली समझनी है कि वो आपका एक के जी का दही कितने का पड़ रहा है और मेकिंग के बाद आप उससे कितने कुल्हड़ बना पा रहे हो, चाहे आप दो सौ एम एल का कुल्हड़ सर्व कर रहे हो या तीन सौ एम एल का। तो इस बिजनेस में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है प्रॉफिट अच्छा है, आपको चालीस से पचास परसेंट तक का प्रॉफिट देखने को मिलेगा। इन सब जो लागत है आपकी सिर्फ दही और चीनी की होने वाली है और बाकी थोड़ी सी इलेक्ट्रिसिटी की और आपकी थोड़ी सी लेबर कॉस्ट लगेगी और आप इस काम को कर सकते हैं। एंड लेबर कॉस्ट मैं इसलिए कह रहा हूँ, चाहे आप चाहे आप कोई लड़का रखिए काम करने के लिए, चाहे नहीं रखते हैं, आप अपने लिए भी कुछ पैसा निकालो, क्योंकि अगर आपने कोई लड़का रखा हो तो आप उसको भी सैलरी देते हैं। मैं ये नहीं कहूंगा कि आप बिजनेस का आया हुआ पैसा स्टार्टिंग में ही अपने शौक पूरे करने के लिए लगाइए। आपने छोटा सा कार्ट शुरू करा, आपको दिख रहा है कि यार पर डे मेरी चार हज़ार, पाँच हज़ार, छः हज़ार, दस हज़ार की सेल हो रही है, तो आप अपने लिए उसमें से दो सौ तीन सौ रुपये पर डे का निकालो, निकालो ही निकालो, ये ज़रूरी है। एंड बाकी पैसा रखते रहो बिजनेस के लिए, बिजनेस फंड की तरह। फिर मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर देना चाहता हूं, बिल्कुल भी स्टक मत रहिए एक ही कार्ट में, एक ही शॉप में, फिर उसको मल्टीप्लाई करने की कोशिश करिए। एक कार्ट हो गया आपका रेडी, फिर आप दूसरे कार्ट की तरफ स्विच करो कि एक और कार्ट खोल दो कहीं और फुटफॉल वाली लोकेशन में। एक सिटी में बहुत सारी ऐसी जगहें होती हैं जहां पर बहुत भीड़ होती है, अच्छा मार्केट होता है, सो फिर वहां जाओ। फिर आपको लगता है कि शॉप कार्ट से अब हमें शॉप में स्विच करना चाहिए और चीज़ों को बढ़ाना चाहिए, तो आप फिर शॉप लो। लेकिन वो तभी ले पाओगे जब आपने बिजनेस का आया हुआ पैसा सेव किया होगा, आपने उसकी बाइक, कार या और शौक पूरे नहीं किए हैं, तो वो वो ये शौक भी आपके पूरे होंगे जब एक ऐसा टाइम आएगा जब आपका बिजनेस स्टेबल हो जाएगा और अच्छा रेवेन्यू आप उससे जनरेट कर रहे होंगे। तो ये आप कर सकते हैं। एंड मैं लास्ट में वीडियो के एक और चीज़ आपको कहना चाहूँगा, ये लस्सी हो गया है ना, ये आ, आपका पानी पूरी हो गई, चाय हो गई, इन छोटी छोटी चीज़ों के लिए, एक सिमिलर प्रोडक्ट के लिए मुझे नहीं लगता कि आपको फ्रेंचाइजी लेनी चाहिए। बट फिर भी अगर आपको लगता है कि नहीं यार मुझे लेनी है, सो कम से कम इंडिया में हर एक प्रोडक्ट की दस बीस मार फ्रेंचाइजी आपको दिख जाएंगी, क्योंकि ये सब पैसा कमाना चाहते हैं। एंड तो फिर आप क्या करो, इन फ्रेंचाइजीज को कंसिडर करो, इनके आउटलेट्स पे विजिट करो, इनके ऑनर से बात करो जो ऑलरेडी इनके फ्रेंचाइजी आउटलेट्स को रन कर रहे हैं। मैं आपको क्लियर बताता रहा हूं, किसी भी कंपनी को जब आप फाइनल करते हैं, उसके आउटलेट्स पे जब आप विजिट करते हैं, उनके ऑनर से बात करते हैं, आपका ना क्लियर हो जाएगा माइंड कि यार क्या चल रहा है। और उनके आउटलेट पे कम से कम एक दो घंटा बैठो बिताओ, क्योंकि ऑनर से अगर आप बात करते हो, क्या पता ऑनर ये सोचे कि यार इसको गलत एडवाइस दे देता हूँ कि यार ये ना ले franchise. तो अगर आप वहां पर बैठ रहे हो और आप ऑपरेशंस देख रहे हो ना पूरे दिन के कि यार कितने कस्टमर आ रहे हैं, कितना फ्लुएंटली इनका बिजनेस चल रहा है, कितना स्मूथ वे है काम करने का लोगों का, तो आपको आइडिया मिल जाएगा कि यार ये सही है या नहीं franchise लेना। तो ये सारी मेहनत आपको करनी पड़ेगी, क्योंकि जो पैसा आप लगाने वाले हो ना उसमें आपकी और आपके परिवार की बहुत मेहनत है। तो बिजनेस को शुरू करने से पहले अपनी जान लगा दो, सारी चीज़ों को समझो, उसके बाद अपना पैसा लगाओ, तो अपनी मेहनत की कमाई आपकी कभी व्यर्थ नहीं जाएगी। एंड हमारा जितने भी बिजनेस चैनल हैं यूट्यूब पे, चाहे मेरा हो चाहे किसी और का भी हो, जो आपको बिजनेस के बारे में सिखाते हैं, हम सबका वीडियोस बनाना बेकार है अगर आपके थोड़े से भी पैसे बेकार जाएं, व्यर्थ चले जाएं। तो इस चीज़ को आप ध्यान रखो। इसके अलावा दोस्तों अगर मैं बात करूं रिक्वायरमेंट्स की, तो लस्सी के बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए बहुत ज़्यादा कोई रिक्वायरमेंट्स नहीं है। इनफैक्ट दोस्तों अगर आप दिल से इस बिजनेस को शुरू करना चाहो ना तो आप बीस हज़ार के अंदर भी कर सकते हो। रेंट पे आपको कार्ट मिल जाएगा जिसका सौ रुपये, दो सौ, तीन सौ रुपये के आसपास पर डे का रेंट होता है, मैक्सिमम सौ रुपये ही होता है। तो हंड्रेड रुपीज़ आपको रेंट में कार्ट मिल जाएगा। बट नहीं भी मिल रहा तो आप सेकेंड हैंड ओ एल x पे सर्च करके देखो, जिसको करना है ना उसके लिए रास्ते बहुत हैं और जिसको नहीं करना उसके लिए ना करने के रास्ते बहुत हैं। सो आपको वो रास्ता फाइंड आउट करना पड़ेगा कि आपको करना है या नहीं। तो अगर आपके पास बजट कम है, ओ एल एक्स पे सेकेंड हैंड ढूंढो कार्ट, उसको ढूंढने के बाद जाओ विजिट करो, कार्ट अगर पसंद आता है उसको खरीदो। एंड उसके बाद आपको क्या करना होता है, एक मिक्सर ग्राइंडर लेना होता है। इसके अलावा आपको एक आइस बॉक्स लेना होता है अगर आप कार्ट में कर रहे हो, ताकि आप उसमें बर्फ रख सको, दही रख सको। इसके अलावा आपको ज़्यादा कुछ रिक्वायरमेंट्स नहीं होती। अगर आप डिस्पोजेबल ग्लास यूज़ करना चाहते हो डिस्पोजेबल ग्लास कर लो, अगर आप कुल्हड़ यूज़ करना चाहते हो आप कुल्हड़ यूज़ कर लो। इन दोनों में से आपको चूज़ करना है अपने एरिया के हिसाब से कि भैया आपको कस्टमर कितना पे कर सकते हैं वहां पर। अगर आप अपनी लस्सी का प्राइस ठीक ठाक रख रहे हो तो आप कुल्हड़ यूज़ करो। एंड कहीं भी आप अगर लस्सी पीने जाते हो तो थर्टी, फोर्टी, फिफ्टी ऐसा ही रेट चल रहा है। थर्टी का स्मॉल, फोर्टी का मीडियम एंड फिफ्टी का लार्ज। तो आप अपने हिसाब से देख लो, ये एक एवरेज रेट बता रहा हूं मैं। अगर आप कहीं और किसी गांव में शुरू करें जहां पर आपको लगता है कि यार बीस रुपए का ग्लास बेचना है मेरे को, तो फिर आप डिस्पोजेबल ही डेफिनेटली आपको यूज़ करना पड़ेगा, क्योंकि कुल्हड़ का भी दो तीन रुपए आपका प्राइस चला जाएगा दो सौ एम एल के कुल्हड़ का। इसके अलावा आपको रूह अफ़ज़ा चाहिए होगी और कुछ ड्राई फ्रूट चाहिए होंगे। कुछ लोग नारियल का बुरादा भी डालते हैं, बट वो नारियल का मत डालना, आप ड्राई फ्रूट डाल देना थोड़े से और रूह अफ़ज़ा डाल देना। इसके अलावा आपको फ्रूट क्रशेस चाहिए होंगे अगर आप फ्लेवर रख रहे हैं, जो कि मैं आपको बता चुका हूँ, मनामा का, मैप्रो का या माला का, कोई भी कंपनी का। इसके अलावा भी अगर आपकी सिटी में कोई अलग ब्रांड का मिलता है आप ट्राई करो, अगर सही है तो। आपको कुछ नहीं, लस्सी बनाते टाइम वो उसका बीस ग्राम या तीस ग्राम आपको जितना लगता है, थर्टी एम एल या ट्वेंटी एम एल, वो आप फ्रूट क्रश डाल दो, आपका जो है लस्सी में वो फ्लेवर आ जाएगा। सिंपल है, बहुत सिंपल है। इसके अलावा आपको कुछ नहीं चाहिए होता। इसके अलावा आपको चाहिए डेडिकेशन, मोटिवेशन और आपका हार्डवर्क। अगर ये तीनों चीज़ें आप मिला देते हो और ये जितनी रिक्वायरमेंट मैंने आपको बताई है ये आप ले लेते हो, आप इस बिजनेस को चला ले जाओगे। इसके अलावा मैंने यहाँ पर देखो ये सिरप की बॉटल है, मैं सिरप्स ट्राई कर रहा हूँ। देखो ट्राई करने की जरूरत नहीं क्योंकि ये मैं पहले से यूज़ करता हूँ ये सिरप, तो ये बेस्ट क्वालिटी का सिरप है। कौन सा सिरप है, कैसे यूज़ करना है, इससे कैसे मॉकटेल्स बनेंगे, ये सब आपको बताऊंगा। और इसके अलावा मैं एक और लेकर आने वाला हूँ फ्लेवर, ये तो ब्लू करौसे है। इसके अलावा मैं आपको वाटरमेलन फ्लेवर भी लाने वाला हूँ। फिर ऑन कैमरा आपको दिखाऊंगा, बात करूंगा और इनके प्राइसेस बताऊंगा एंड मॉकटेल आपका कितने में बन के तैयार होगा, ये सब कुछ। एक मेरे भाई का बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहा है कि भाई मॉकटेल के बारे में बताओ कैसे रखना है। मुझे पता है गर्मियाँ आ चुकी हैं, मैं जल्द से जल्द उस वीडियो को लाने की कोशिश करूंगा। तो फिलहाल आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही दोस्तों। अगर आपको वीडियो थोड़ा बहुत इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेगा। मिलते हैं दोस्तों एक profitable next profitable business video के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।